Hello gorgeous people, welcome to my channel. I am Payal Rathva.
आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Maggi की एक मज़ेदार recipe, Indian style Maggi masala, जिसमें जाएंगे हमारे इंडियन मसाले। बहुत ही इजी रेसिपी है, तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी टेस्टी रेसिपी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Indian style Maggi Masala बनाने के लिए हमें चाहिए दो पैक Maggi नूडल्स और Maggi के साथ में आने वाला tastemaker, एक प्याज बारीक कटा हुआ, एक टमाटर बारीक कटा हुआ, मटर। मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर का यूज़ किया है, आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हो। एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन की पेस्ट, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन बाय फोर चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया जीरा पाउडर। तेल लिया है मैंने दो चम्मच और साथ में मैंने एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए लिया है Maggi Masala. Maggi Masala इसमें Optional है, पर Maggi Masala से Maggi का टेस्ट और भी अच्छे से उभर कर आता है। पहले गैस ऑन करके एक पैन चढ़ा देंगे, पैन में तेल डाल देंगे। आप तेल के सिवा बटर का भी यूज़ कर सकते हो। अब तेल के गर्म होते ही उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें। इसे एक मिनट के लिए फ्राई कर लें। एक मिनट के बाद हम मटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर लिया है, इसे पकने में टाइम लगता है तो मैं इसी टाइम पर इसे डाल दूँगी जिससे ये अच्छे से पक जाए। इसे मिक्स कर लें और फिर इसे तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें। बीच-बीच में इसे मिक्स करते रहें। अब इसमें हम अदरक लहसुन की पेस्ट एक चम्मच भर कर डाल देंगे। इसे मिक्स कर लें और एक मिनट या तो लहसुन का कच्चा टेस्ट चला ना जाए तब तक पका लें। अब इसमें बारीक चॉप किया हुआ टमाटर डाल दें। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा नमक का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि tastemaker में तो नमक आता ही है, साथ में Maggi Masala में भी सॉल्ट रहता है। तो अगर आपको लगे कि सॉल्ट की ज़रूरत है तो ही डालें, नहीं तो अवॉइड करें। इसे ढक कर एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें। एक मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे, टमाटर अच्छे से गल चुका है। अब इसमें मसाले डाल देंगे। इसके लिए इसे मिक्स कर लें।
आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन बाई फोर चम्मच जितनी हल्दी पाउडर और आधी चम्मच धनिया जीरा पाउडर। साथ में ही tastemaker भी डाल दें, दोनों tastemaker का यूज़ कर लें। इसे मिक्स कर दें और इसमें पानी डाल देंगे। Maggi को बॉईल करने के लिए एक Maggi Packet पर एक कप पानी। मैंने यहाँ पर दो Maggi Packet लिया है, इसलिए दो कप पानी लें। अगर आपको थोड़ी सी सॉस वाली Maggi पसंद है तो वन बाई फोर्थ कप जितना एक्स्ट्रा पानी लें, यानी कि दो Maggi के पैकेट के ऊपर two plus one by fourth cup जितना पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसे ढक्कन से कवर कर लें जब तक पानी अच्छे से बॉईल ना हो जाए तब तक। ये अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसमें अब हम Maggi Masala डाल देंगे। अगर आपको और स्पाइसी Maggi चाहिए तो एक और Maggi Masala Packet का यूज़ करें। इसे मिक्स कर लें और फिर Maggi के नूडल्स को डाल दें। इसे ढककर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब तक उबाल लें। आधे मिनट के बाद हम देख लेंगे Maggi थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। इसे ऐसे चम्मच से अलग कर लें और फिर इसे मिक्स कर लें। आधे मिनट के बाद फिर इसे मिक्स करें और लास्ट एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें। टोटल दो मिनट जितना समय लगा है Maggi को बॉयल होने में। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए एकदम परफेक्ट बनी है हमारी Maggi. अब गैस ऑफ करके प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए कितनी परफेक्ट बनी हमारी Maggi, स्टिकी भी नहीं है और दिखने में तो कितनी अच्छी लग रही है। बिल्कुल बाहर स्टॉल पर मिलती है ना वैसे ही। आप इस वाली Maggi की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और Indian Style Maggi Masala यानी कि ये रेसिपी के अलावा आपको कौन सी वाली Maggi खानी पसंद है वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आज वाली रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।